ये खबर उन अभिभावकों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है जिनके बच्चे कई बार पैदा होते ही रिस्पॉन्स नहीं करते। रिस्पॉन्स इन द सेंस सुनने से या बोलने से, और एक उम्र निकल जाती है उसके बाद उनको मालूम पड़ता है कि उनके जो बच्चे हैं वो ठीक से सुन नहीं पा रहे हैं या फिर बोल नहीं पा रहे हैं। और उसी बीमारी के ऊपर आज हम चर्चा कर रहे हैं डॉक्टर मनीष से कि ये बीमारी आखिर है क्या, होती क्या है, इसका इलाज क्या है और इसके लिए जो टेस्ट होते हैं वो टेस्ट कौन सी उम्र में आपको करा लेने चाहिए। डॉक्टर मनीष है हमारे साथ जो डॉक्टर क्षेत्रपाल हॉस्पिटल अजमेर के अंदर है। डॉक्टर मनीष, आपका बहुत बहुत स्वागत MTTV India पर।
Thank you.
सर, मुझे ये बताइए कि ये जो बीमारी है, कई बच्चे हमने ऐसे देखे हैं जिनको आ, सुनाई नहीं देता या बोल नहीं पाते हैं, ये बीमारी है क्या और इसके बारे में अभिभावकों को, जो पेरेंट्स है, उनको पता कब चल जाना चाहिए?
ये सुनने की दिक्कत होती है। ये कई बार क्या होता है कि बच्चे न्यूबॉर्न होते हैं उन्हीं में होती है, या तो कई बार डिलीवरीज प्रॉब्लम की वजह से भी हो सकती है। अर्ली डिटेक्शन के लिए इनमें टेस्ट कराए जाते हैं जिसको बोलते हैं ओ ई, ऑटो एकॉस्टिक इमिशन। ये एक नॉन इन्वेजिव प्रोसीजर होती है, जिस सिंपल सा टेस्ट होता है, पाँच मिनट के अंदर हो जाता है, जिसके लिए हम एक इलेक्ट्रोड से साउंड देते हैं और जो आउटर हेयर सेल्स होती है इनर ईयर के अंदर, उनके स्टिमुलेशन को चेक करते हैं, जो तीन मंथ तक अपन करा सकते हैं। सेकेंड डे से लेके थ्री मंथ तक करा लो तो उससे अर्ली, जो अर्ली छोटे बच्चे होते हैं न्यूबॉर्न, उनमें हम हियरिंग का असेसमेंट करते हैं। और उसके बाद में सिक्स मंथ तक अपन अगर सिक्स मंथ टू फिर बड़ा होता है तो एक बेरा टेस्ट कराते हैं, brain stem response evoked response stimulation, वो टेस्ट होता है। देन अगर अपन जैसे एडल्ट हो गए, बड़े हो गए, समझदार हो गए, तो एक नॉर्मल हियरिंग असेसमेंट के लिए अपन ऑडियोमेट्री टेस्ट कराते हैं।
अच्छा, कई दफ़ा ऐसा होता है कि जैसे कि बच्चा है, हो सकता है कि एक साल दो साल हो तब रिस्पॉन्स नहीं करता है इतनी इस तरीके से, तो ये पेरेंट्स को इन्हीं टेस्ट के माध्यम से मालूम पड़ेगा। और ये टेस्ट मतलब बेबी बॉर्न होते ही करा लेना चाहिए या बाद में कराना चाहिए, कब कराना चाहिए?
ये टेस्ट तो अपने को अवेयरनेस के ऊपर ही पता चलेगा कि अपन कब कराएं। आजकल तो नेशनल हियरिंग प्रिवेंशन प्रोग्राम्स चलते हैं जिसके अंदर अपन बच्चों को बताते हैं कि न्यू बॉर्न के जस्ट बाद में ही ओई करा लेते हैं तो पता चल जाता है। पर पुराने टाइम में अभी भी जो बच्चे हैं अपने पास जब आते हैं कि जब वो बोल नहीं पाते हैं तो दो से तीन साल की उम्र पे बच्चे अपने पास हॉस्पिटल में लाए जाते हैं। तो पेरेंट्स के लिए ये होना चाहिए कि सेकेंड डे ही अप टू थ्री मंथ तक ओई करा लेना चाहिए, तो अर्ली डिटेक्शन हो जाता है।
उससे मतलब उनको ये पता चल जाता है कि आ, उनका बच्चा सुन नहीं सकता है।
सुन नहीं पा रहा है, सुनने में उनको दिक्कत आ रही है, क्योंकि जब अपने को पता चलता है कि दो साल पे बच्चा बोल नहीं रहा, मम्मा पापा का नाम नहीं बोल पा रहा, तो वो आते हैं अपने पास कि बच्चा बोल नहीं रहा, पर उनको प्रॉब्लम होती है सुनाई नहीं दे रहा, सुनाई नहीं दे रहा तो बच्चा बोल भी नहीं रहा, ये प्रॉब्लम्स होती है।
ये प्रॉब्लम होती है। अच्छा, इसके लिए फिर इलाज क्या है, कब इलाज शुरू हो जाता है, कितना वक्त लगता है और इसके लिए इलाज में कुल रकम कितनी खर्च हो जाती है?
इलाज तो जैसे अपन ने बोला कि बच्चों को सुनाई नहीं दे रहा, तो अपन ने सबसे पहले वही किया, फिर पता लगा कि और एडवांस टेस्ट करना है, तो उसके लिए अपन ने बेरा करते हैं सिक्स मंथ की एज पे, ठीक है। बेरा में अगर सेवेंटी डेसिबल अबव का लॉस आता है तो देन कोई बड़ी प्रोसीजर कॉकलियर इम्प्लांट जैसे कि, और सेवेंटी डेसिबल से नीचे होता है तो अपन एक हियरिंग एड लगा के बच्चों को सुनाई देने के लिए आगे शुरू करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, शुरू करते हैं। अच्छा, इसके लिए कोई मशीन कान में लगती है, दिमाग में, कहाँ बॉडी में कहीं लगता है, कोई ऑपरेशन होता है, क्या प्रोसेस होता है उसका?
ये सेवेंटी डेसिबल से अबव के बच्चों के लिए कॉकलियर इम्प्लांट की प्रोसेस होती है, सर्जरी बोलते हैं जिनको हम। उसमें ये जस्ट एक इंजीनियरिंग और एक मेडिकल साइंस का कॉम्बिनेशन है, जिसमें इंजीनियरिंग का बना हुआ सा एक कॉकलियर इम्प्लांट बना होता है जो कोक्लिया के अंदर फिट किया जा, जाता है उसका इनर पार्ट, और एक बाहर रिसीवर लगा होता है जो बाहर के साउंड को लेता है और जो कान के अंदर इनर ईयर के अंदर जो इलेक्ट्रोड रखा होता है वो बाहर के रिसीव्ड साउंड को इलेक्ट्रो फ्रिक्वेंसी में कन्वर्ट करके जो अंदर सुनने की नस होता है उसको स्टिमुलेट करता है।
हम्म, तो
तो ये बाहर का जो साउंड है वो अंदर ब्रेन तक पहुंचाने का सिस्टम होता है।
हम्म, अच्छा, और ये मशीन लगने के बाद क्या तुरंत रिस्पॉन्स करना बच्चा शुरू हो जाता है या उसमें कुछ टाइम लगता है, कोई थेरेपी लेनी पड़ती है?
जैसे ब-, सिंपल सी है, जैसे बच्चे अभी अपन बोलते रहते हैं, कई बार बोलते हैं, जब बच्चों को सुनाई देने लगेगा तो उनका ब्रेन वर्क करेगा, फिर वो रिस्पॉन्ड करते हैं उस चीज़ के लिए।
हम्म।
तो ये जस्ट एक इनपुट प्रोसेस को स्टार्ट किया गया है बाहर के साउंड को बच्चे के ब्रेन तक देने के लिए।
हम्म।
अब जब वो साउंड जाने लगेगा तो ब्रेन प्रोसेस करेगा, फिर वो धीरे-धीरे बोलना शुरू करता है। तो उसके लिए साल डेढ़ साल का एक स्पीच थेरेपी प्रोग्राम चलता है, वो मैपिंग होती है उसके अंदर जो बाहर का डिवाइस लगा हुआ है उसकी, उसके बाद में सुनाई देना स्टार्ट।
हम्म। टोटल, अ, इलाज के अंदर इस पूरे में लागत कितनी आ जाती है?
ये चार लाख से पंद्रह सोलह लाख रुपए तक का खर्चा आता है इसमें, जितना भी महंगा डिवाइस लो।
ठीक है, ये तो डॉक्टर, अ, मनीष, अ, जो क्षेत्रपाल हॉस्पिटल अजमेर में है, और अब से जब भी आपको, अ, कोई बच्चे ऐसे दिखाई दे जो सुन नहीं पा रहे हों, बोल नहीं पा रहे हों, रिस्पॉन्स नहीं कर पा रहे हों, तो ये खबर उन्हें ज़रूर दिखाएं और जो टेस्ट डॉक्टर साहब ने बताए हैं वो टेस्ट उन्हें कराने के लिए ज़रूर कहें। कैमरा पर्सन राजवीर के साथ सुशील पाल, MTTV India, Ajmer.